आप सभी का और एक बार हार्दिक स्वागत करता हूँ। इस वीडियो में हम प्रमुख कथन और उक्ति संबंधित प्रश्न पर चर्चा करेंगे जो कि परीक्षा में बार-बार पूछा जाता है और बहुत ही महत्वपूर्ण कथन और उक्ति है। किस कवियों की कौन सी पंक्ति है, किस कविता से ली गई है, आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। आप लोग इस वीडियो से आप पाँच से छः मार्क जरूर सिक्योर कर सकते हैं, तो अंत तक वीडियो को देखने का जरूर प्रयास करें। पहला प्रश्न, मेरा उद्देश्य अपने साहित्य के इतिहास का एक पक्का और व्यवस्थित ढांचा खड़ा करना था, ना कि कवि कीर्तन करना। यह कथन किसका है? रामचंद्र शुक्ल जी का है। हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास के लेखक कौन है? रामकुमार वर्मा, जो कि उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में लिखा गया ग्रंथ है। जॉर्ज ग्रियर्सन ने आदिकाल को किस नाम से अभिहित किया है? चारण काल नाम से। प्राकृत भाषा की प्रथम अवस्था को क्या कहते हैं? प्राकृत भाषा की प्रथम अवस्था को पाली कहते हैं। इस काल की जो साहित्यिक सामग्री प्राप्त है उसमें कुछ असंदिग्ध है और कुछ संदिग्ध है। असंदिग्ध सामग्री जो कुछ प्राप्त है उसकी भाषा अपभ्रंश अर्थात प्राकृत भाषा हिंदी है। किस काल के बारे में कहा गया है? यह आदि काल के बारे में कहा गया है और ये कथन किस विद्वान का है? यह कथन जो है रामचंद्र शुक्ल जी का है। उन्होंने आदिकाल के विषय में यह कथन कहा है। छायावाद उस राष्ट्रीय जागरण की अभिव्यक्ति है जो एक और पुरानी रूढ़ियों से मुक्ति चाहता था तो दूसरी ओर विदेशी पराधीनता से। किनका कथन है? नामवर सिंह का। ये छायावादी संबंधित प्रश्न है और ये कथन नामवर सिंह का है। मैथिली शरण गुप्त को राष्ट्रकवि की उपाधि किसने दी थी? महात्मा गांधी ने। किस कवि को छायावाद का शलाका पुरुष कहा जाता है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी को। किनका अज्ञात प्रिय के प्रति प्रणय दुख प्रधान है? महादेवी वर्मा जी का। हिंदी का बायरन किस कवि को कहा जाता है? हिंदी का बायरन हरिवंश राय बच्चन जी को कहा जाता है। हालावादी कवि के नाम से कौन प्रसिद्ध हैं? हालावादी कवि के नाम से हरिवंश राय बच्चन जी प्रसिद्ध हैं। व्यक्ति समाज में स्वतंत्र है, समाज से नहीं, यह किसका कथन है? सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन यानी अज्ञेय जी का यह कथन है। और इससे और एक प्रश्न बन सकता है कि अज्ञेय जी का पूरा नाम क्या है? ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आ चुका है। अज्ञेय जी का पूरा नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन है और उन्होंने कहा कि व्यक्ति समाज में स्वतंत्र है लेकिन समाज से नहीं। आधुनिक हिंदी गजल का प्रवर्तक किसे माना जाता है? दुष्यंत कुमार जी को।
अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में पानी। यह कथन किनका है? यह कथन मैथिली शरण गुप्त जी के द्वारा रचित कविता की पंक्ति है। अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आंखों में पानी। यह कथन मैथिली शरण गुप्त जी के द्वारा रचित है और कथन के ऊपर आप विशेष रूप से ध्यान देने का प्रयास करें और आप अच्छा स्कोर जरूर ला सकते हैं। तुम हो कौन और मैं क्या, इसमें क्या है धरा सुनो। मानस जलद ही रहे चीर चुबित मेरे क्षितिज उदार बनो। यह कथन यह कथन किनका है? यह कथन जयशंकर प्रसाद जी का है। जागो फिर एक बार, जागो फिर एक बार, शेरों की माद में आया है आज स्यार। यह पंक्ति किस कवि की है? सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की है। जागो फिर एक बार। आप इस पर ध्यान देंगे तो जरूर ही आप अच्छा मार्क स्कोर ला सकते हैं, इसीलिए आप इसे अंत तक देखने का प्रयास करें। छोड़ द्रुमों की मृदु छाया, तोड़ प्रकृति से भी माया। यह कथन किनका है? यह कथन जो है सुमित्रा नंदन पंत जी का है और ये कथन बहुत ही प्रसिद्ध कथन है। छोड़ द्रुमों की मृदु छाया, तोड़ प्रकृति से भी माया। यह कथन सुमित्रा नंदन पंत जी का है। जो तुम आ जाते एक बार, जो तुम आ जाते एक बार, कितनी करुणा कितने संदेश, पथ में बिछ जाते बन पराग। यह पंक्ति किसकी है? यह बहुत ही सुंदर उक्ति कही गई है, यह महादेवी वर्मा जी की है। हो जाए ना पथ में रात कहीं, हो जाए ना पथ में रात कहीं, मंजिल भी तो है दूर नहीं। यह किस कवि की पंक्ति है? ये पंक्ति से पता चल रहा है कि इस पंक्ति में ओज है, उत्साह है और संघर्ष को दिखाया गया है, अर्थात हरिवंश राय बच्चन जी के द्वारा रचित पंक्ति है। हटो व्योम के मेघ पंत से, स्वर्ग लूटने हम आते हैं, दूध दूध ओ वत्स तुम्हारा दूध खोजने हम जाते हैं। यह कविता किसकी है? रामधारी सिंह दिनकर जी की है। निराला कृत राम की शक्ति पूजा की रचना का आधार ग्रंथ कौन सा है? कृतिवास रामायण है। कविता करके तुलसी ना लसे, कविता लसी पा तुलसी की कला। यह पंक्ति, यह कथन किनका है? यह अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओध जी का है।
ये आप अगर ध्यान से सुन भी लेंगे तो आपको याद हो जाएगा। तुलसीदास जी उत्तरी भारत की समग्र जनता के हृदय में, हृदय मंदिर में पूर्ण प्रेम प्रतिष्ठा के साथ विराज रहे हैं। यह कथन किनका है? यह कथन है रामचंद्र शुक्ल जी का है और उन्होंने तुलसीदास जी के बारे में कुछ mahatwapurna कथन कहे, कुछ आलोचना किए हैं, कुछ समीक्षा किए हैं कि तुलसीदास जी जो हैं उत्तर भारत की समग्र जनता के हृदय मंदिर में पूर्ण प्रेम प्रतिष्ठा के साथ विराजते हैं। यह कथन रामचंद्र शुक्ल जी का है। देवरानी जेठानी की कहानी के लेखक कौन है? पंडित गौरी दत्त। रंगभूमि का प्रकाशन कब हुआ था? 1925 ईस्वी में। तो ये वीडियो आज यही समाप्त होता है। आपको कैसा लगा कमेंट्स करके आप ज़रूर बताएं और आप अपना सुझाव भी दे सकते हैं कि मैं किस तरह का वीडियो लाऊं। आप सभी अगर नए हैं चैनल पे तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। आशा करता हूं कि आप इस वीडियो से ज़रूर लाभान्वित हुए होंगे और आप इसे बार-बार पढ़िए, अच्छा स्कोर ला सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद और शुक्रिया।